लोग हमेशा बोलते हैं कि भाई हमें सच पर विश्वास करना चाहिए। लोग ये सिखाते हैं कि भाई सत्य बोलना चाहिए। मुझे भी यही सिखाया गया। हमारे टीचर, हमारे माँ बाप, हमारे एल्डर सब बोलते हैं कि सत्य बोलो, सत्य के अलावा कुछ भी ना बोलो। है कोर्ट में भी यही बोला जाता है कि भाई मैं सत्य के अलावा और कुछ नहीं बोलूँगा, झूठ नहीं बोलूँगा। सब लोग सच की बात करते हैं, सत्य की बात करते हैं, लेकिन सत्य है क्या? What is the truth? और ये एक प्रश्न है जो बड़े बड़े विचारधारकों और फिलासफरों और सोचने वाले जो व्यक्तित्व होते हैं, वो ये सोचते हैं कि आखिर सत्य क्या है। यही बात पिलातुस ने प्रभु यीशु मसीह से भी पूछा, भाई सत्य क्या है? अब देखिए यहाँ पर अगर आप डायग्राम देखें इस स्लाइड का, तो आप देखेंगे बाईं तरफ मनुष्य है, वो बिंदु मनुष्य का है बाईं तरफ, और वहाँ से तीन लकीरें निकल रही हैं। दो लकीरें तो टूटी हुई हैं और जिसके ऊपर लिखा हुआ है सोच विचार, और एक लकीर जो है वो बीच में से निकल रही है बिना टूटा हुआ, सीधा लकीर, लाल कलर का, लाल रंग का, और वो पहुंचाता है परमेश्वर को, अर्थात सत्य को। कहने का मतलब, कई लोग ऐसा क्लेम करते हैं कि यार मेरी चीज सत्य है, मैं सत्य बोल रही हूं, मैं सत्य हूं, और अलग-अलग विचारधाराएं हैं। अब उदाहरण के रूप में अगर हम देखें, अगर हम फल खरीदने जाते हैं तो आ, मौसमी वाला या फल वाला बोलता है यार मेरा जो फल है वो मीठा है। दूसरा वाला बोलता है नहीं, मेरा फल सबसे मीठा है। अब प्रश्न ये उठता है कि सच कौन बोल रहा है? क्या दोनों झूठ बोल रहे हैं? दोनों सत्य तो नहीं बोल सकते हैं, लेकिन दोनों में से एक तो सत्य बोल रहा होगा शायद, या दोनों झूठ बोल रहे होंगे। तो मनुष्य जो है उसके जो सोच विचार है ना, वो सत्य की कसौटी पर नहीं उतरते। सिर्फ सत्य की जब बात आती है तो वो सिर्फ एक ही सत्य है, एक ही सत्य हो सकता है। दो विचारधाराएँ बिल्कुल भी सत्य नहीं हो सकती। जैसे कि आप यहाँ पर दो लाइन देख रहे हैं, टूटी हुई लाइनें, तीन लाइनें भी हो सकती, चार लाइनें भी हो सकती, हजार लाइन भी हो सकती। लोगों के अपने सोच विचार हैं, लेकिन वो सोच विचार सत्य विचार नहीं है। उनकी अपनी सोच है, अपनी थिंकिंग है, लेकिन एक ही सत्य है, एक ही सत्य परमेश्वर है जिसके बारे में आपको और मुझको सोचना है। और अगर उस कसौटी पर हम चलें तो हम सच में पहुँचेंगे सत्य की कसौटी पर। और वही एक सत्य है। बाकी दूसरों के अलग अलग विचार हैं अलग अलग भावनाएँ हैं अलग अलग आस्थाएँ हैं और अलग अलग प्रकार की चीज़ें हैं जो लोग बोलते हैं, यार मैं सत्य हूँ, मैं मैं सच बोल रहा हूँ। लेकिन हम उस पर विश्वास नहीं कर सकते। अगर जो भी चीज़ है परमेश्वर के वचन के आधार पर है तो उसको हम सत्य करके ग्रहण कर सकते हैं, क्योंकि वही एक लाइन है जो बीच में आपको दिखाई दे रही है लाल कलर की, वही एक सत्य लाइन है। दो लाइन नहीं हो सकता, तीन लाइन नहीं हो सकता। हाँ, दो लाइन झूठ ज़रूर हो सकता है, लेकिन एक लाइन ही सत्य हो सकता है। अब इसी के बारे में मैं परमेश्वर के वचन में से आप में आपको कुछ बताने की कोशिश करूँगा। अब हम देखते हैं कि प्रभु यीशु मसीह ने क्या कहा। हम सत्य की बात कर रहे हैं ना, तो प्रभु यीशु मसीह ने क्या कहा? आ, लोगों लोगों ने पूछा भाई कहाँ जा रहे हो, क्या कर रहे हो, तो प्रभु यीशु मसीह ने ये बात कही। यूहन्ना उसका चौदह अध्याय और छह पद, प्रभु यीशु मसीह ने कहा, मार्ग सत्य और जीवन मैं ही हूं, बिना मेरे द्वारा कोई पिता के पास नहीं पहुँच सकता। वो सत्य है, क्योंकि परमेश्वर ने क्या कहा, प्रभु यीशु मसीह ने क्या कहा, मार्ग सत्य और जीवन मैं ही हूँ। ये नहीं लिखा कि मैं मैं भी हूँ, भी का तो सवाल ही नहीं उठता है ना। सत्य बहुवचन में नहीं आ सकता, एक ही वचन में आ सकता है, और वो है प्रभु यीशु मसीह। ठीक है, तो प्रभु यीशु मसीह ने ये बात कही लोगों को बताने के लिए कि सत्य मैं हूँ, जो मुझ पर चलेगा वो सत्य पर चलेगा, और सत्य उन्हें क्या करेगा, आजादी देगा, छूट देगा पाप के अधिकार से। एक बात ये सत्य की हुई। चलिए दूसरा और देखते हैं सत्य के बारे में, और वो पाया जाता है इसी का यूहन्ना का उसका सोलह अध्याय तेरह पद मैं आपके लिए पढ़ देता हूँ। यूहन्ना उसका सोलह अध्याय और तेरह पद। यहाँ पर हम देखते हैं परमेश्वर के वचन में बड़े साफ रीति से लिखा हुआ है, सत्य पवित्र आत्मा भी है, सत्य प्रभु यीशु मसीह है और सत्य पवित्र आत्मा भी है, जो कि एक ट्रिनिटी का या त्रि एक परमेश्वर का भाग है। आप सुनिए क्या लिखा हुआ है पवित्र वचन में, परंतु जब वह अर्थात सत्य का आत्मा, यह सत्य का आत्मा कौन है? पवित्र आत्मा, अर्थात सत्य का आत्मा आएगा तो तुम्हें सब सत्य का मार्ग बताएगा, क्योंकि वो अपनी ओर से ना कहेगा, परंतु जो कुछ सुनेगा वही कहेगा और आने वाली बातें तुम्हें बताएगा।
यह है सत्य का आत्मा। अब आजकल लोगों के अलग अलग आत्मा है, अलग अलग विचारधारा है, वो सत्य की आत्माएँ नहीं है। अगर हम परमेश्वर के वचन से डाइवर्ट हो गए हैं, जैसे कि ये तीर ऊपर की तरफ जा रहा है या नीचे की तरफ जा रहा है, जो मेन धारा है, जो मुख्य धारा है, अगर उसमें से अलग उठ गए तो मनुष्य के अलग विचारधारा है, वो सत्य पर आधारित नहीं है। यहाँ तो मैंने आपको सिर्फ दो ही दिखाया, तीन भी हो सकता है, चार भी, हजार भी हो सकता है, सब अपने विचारधाराओं के बारे में है। मैं अभी इसके बारे में और बताऊँगा, लेकिन अभी हम परमेश्वर के बारे में बात कर रहे हैं जो सत्य है। अच्छा, और जरा देख लेते हैं, यीशु मसीह के बारे में हमने देखा। अच्छा, एक और है सुसमाचार का सत्य है, अर्थात प्रभु यीशु मसीह आपके और मेरे पापों के लिए क्रूस पर बलिदान हुआ, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा और वो एक दिन आने वाला है उनको लेने के लिए जिनका पाप से छुटकारा हुआ, जिन्होंने नया जन्म पाया, जिन्होंने प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास किया, वो प्रभु यीशु मसीह लेने आएँगे उस, उस व्यक्ति को। जरा देख लेते हैं, मैं आपके लिए पढ़ लेता हूं। पाया जाता है इफिसियों की पत्री उसका पहला अध्याय तेरह पद। इफिसियों की पत्री पहला अध्याय और तेरह पद। और उसी में तुम पर भी जब तुमने सत्य का वचन सुना जो तुम्हारे उद्धार का सुसमाचार है। देखिए, उद्धार का सुसमाचार क्या है? सत्य वचन है। और जिस पर तुमने विश्वास किया, प्रतिज्ञा किए हुए पवित्र आत्मा की छाप लगी हुई है। पवित्र आत्मा की छाप लगी रहेगी यदि हमने प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास किया है। और उस छाप से पहचाना जाएगा भाई कि ये व्यक्ति, ये फलाना फलाना व्यक्ति प्रभु का प्यारा है, प्रभु को प्यार करता है, सत्य को जानता है, है ना। सिर्फ वो सत्य के बारे में बोलता नहीं है, सत्य को जानता है, परमेश्वर को जानता है, त्रिएक परमेश्वर को जानता है, पवित्र आत्मा को जानता है, प्रभु यीशु मसीह को जानता है। तो वो जो है, जो भी वो काम करेगा भाई, सत्य की बात करेगा, वो झूठ नहीं बोलेगा, सत्य बोला। अभी मैं आपके सामने क्या कर रहा हूं? मैं झूठ नहीं बोल रहा हूं, मैं सत्य की बात आपके सामने रख रहा हूं, ताकि आप भी यदि अभी तक आपने प्रभु को ग्रहण नहीं किया, परमेश्वर के पास नहीं आए, तो आवाज आइए। ये है सत्य का वचन, जो परमेश्वर का वचन यहाँ पर लिखा हुआ। अच्छा, एक और चीज है, सत्य और क्या है? परमेश्वर का वचन सत्य है। जी हाँ, जो उसके मुँह से निकला हुआ वचन है वो एक सत्य वचन पाया जाता है। यूहन्ना रचित सुसमाचार उसका सत्रह अध्याय और उसका सत्रहवां पद सुनिए। सत्य के द्वारा उन्हें पवित्र कर, क्योंकि तेरा वचन सत्य है। तेरा वचन, बाइबल, धर्मशास्त्र, परमेश्वर का वचन, ये एक सत्य वचन है जो मैं आज आज आपको पढ़ के सुना रहा हूँ। ये सत्य वचन आपको और कहीं नहीं मिलेगा, और कहीं नहीं मिलेगा ये सत्य वचन। सिर्फ परमेश्वर का वचन जो बाइबल हमें दिया गया है उसको हमें पढ़ना है, मनन करना है, विश्वास करना है और उसके अनुसार चलने की आ, आ, कोशिश भी करनी है। तब तो बात होती है ना, तभी तो हम बोल सकते हैं हाँ मैं सत्य की कसौटी पर चल रही हूँ, सत्य की कसौटी पर चल रहा हूँ। ये तो बात हुई ना। और एक बात और देखते हैं हम प्रभु प्रभु परमेश्वर के बारे में पाया जाता है, यही सत्रह अध्याय का तीन पद, सत्रह अध्याय का तीन पद क्या लिखा हुआ है? यहाँ पर इस प्रकार से लिखा हुआ है, और अनंत जीवन ये है, क्या है भाई? कि वे तुझ अद्वैत सच्चे परमेश्वर को, कौन से परमेश्वर को? सच्चे परमेश्वर को और यीशु मसीह को जिसे तूने भेजा है जाने। वो परमेश्वर, त्रिएक परमेश्वर को जाने। सिर्फ एक ही परमेश्वर है, और दूसरे लोगों ने बना के रखा ना ईश्वर अपनी मूर्तों के अनुसार, अपने आ, अपने दिमाग के इमेजिनेशन, कल्पनाओं के अनुसार, वो झूठे हैं, वो सत्य नहीं है, और उनके चलने वाले भी वैसे ही हैं। वो सत्य की कसौटी पर नहीं चल सकते, क्योंकि परमेश्वर एक है जिसने अपने आप को अपने वचन में, बाइबल में रिवील किया, प्रभु यीशु मसीह में रिवील किया, बताया है ना। जिसने मुझे देखा उसने परमेश्वर को देखा, प्रभु यीशु मसीह ने एक बार कहा। तो यहाँ पर हम देखते हैं प्रियो कि हमें सत्य की कसौटी पर चलना है। यदि हम सच्चे अद्वैत परमेश्वर को जानते हैं तो ऐसा ही होगा, ऐसा ही होगा। तो हमने अभी तक देखा कि जो परमेश्वर है, त्रिएक परमेश्वर है, परमेश्वर पिता, परमेश्वर पुत्र और परमेश्वर पवित्र आत्मा, ये सत्य है, और उसका वचन बाइबल सत्य वचन है। और ये बिल्कुल लॉजिकल बनता है कि हम इस सत्य पर चलें। अब क्या होता है कि लोगों के विचार इधर उधर जाते हैं, भाई हम क्यों सत्य पर विश्वास करें, हमारा सच ये हमारा सत्य। दूसरा व्यक्ति आता बोला नहीं मेरा ये सत्य है। देखिए मैंने शुरुआत में आपसे यही बात कही कि सत्य को हम इधर उधर अपने विचार के अनुसार नहीं ला सकते हैं। सत्य जहाँ है वही है और कुछ नहीं है। अपने विचार लाएँ वो बात अलग है, सोच विचार अलग अलग हो सकते हैं। अब शुरुआत में जब हम देखते हैं परमेश्वर ने मनुष्य को बनाया अपने स्वरूप में और उसको आशीष दिया, लेकिन वो पाप में गिर गया, और पाप में गिरने के द्वारा वो सत्य से भटक गया। जी हाँ, वो सत्य से भटक गया।
और उसने अपनी कल्पनाओं के अनुसार जीना चाहा। तो सब व्यक्ति ने अपने अपना खुद का कोई ईश्वर बना लिया, हाँ, कोई भगवान बना लिया, कोई ये बना लिया, कोई वो पेड़ को पूजा करने, कोई यू सूरज की पूजा करने, भाई कोई हमसे बड़ा तो वही दिखाई दे रहा है, है कि नहीं? कोई नदी की पर आस्था रखने वाला है। ये सत्य नहीं है। ये सत्य को तोड़ मरोड़ करके अपनी विचारधाराओं में लोगों ने उस पर विश्वास करना शुरू किया। मैं आपके लिए पढ़ता हूं बाइबल में से जो पाया जाता है, एक किताब है जो कि रोमियो की पत्री कहा जाता है, उसका पहला अध्याय, रोमियो की पत्री उसका पहला अध्याय 21, 22, 23। सुनिए परमेश्वर का वचन क्या कहता है। इस कारण कि परमेश्वर को जानने पर भी उन्होंने परमेश्वर के योग्य बढ़ाई और धन्यवाद न किया, परंतु व्यर्थ विचार करने लगे। यह है जी व्यर्थ विचार, व्यर्थ विचार करने लगे, यहां तक कि उनका निर्बुद्धि मन अंधेरा हो गया। तभी तो सत्य से भटक गए। वे अपने आप को बुद्धिमान जता करके क्या बन गए? मूर्ख बन गए। और अविनाशी परमेश्वर की महिमा को नाशवान मनुष्य और पक्षियों और चौपाओं और रेंगने वाले जंतुओं की मूरत की समानता में बदल डाला। ये तो है। अब यही तो मूर्खता वाली बात है, क्योंकि वो सत्य से भटक गए हैं। इनका जो विवरण है बहुत इंटरेस्टिंग दिया गया है। भजन संहिता एक उसका 115वां अध्याय, भजन संहिता उसका 115 अध्याय और आ, तीन पद से मैं पढ़ूंगा। सत्य जो हमारा परमेश्वर है और जो अलग-अलग रूप में लोगों ने आ, उस परमेश्वर का ढाला, हाँ, जानवरों में या मूर्तियों में या पत्थरों में, मिट्टियों में। सुनिए, हमारा परमेश्वर तो स्वर्ग में है, उसने जो चाहा वही किया। उन लोगों की मूर्ति मूर्ति जो है सोने चांदी की तो है, वे मनुष्य के हाथ की बनाई हुई हैं, उनके मुंह तो रहता है परंतु वे बोल नहीं सकती, उनकी आंख तो रहती हैं परंतु वो देख नहीं सकती, उनके कान तो रहते हैं परंतु वे सुन नहीं सकती, उसके नाक तो रहते हैं परंतु वे सूंघ नहीं सकती, उनके हाथ तो रहते हैं परंतु वे स्पर्श नहीं कर सकती, उनके पांव तो रहते हैं परंतु वे चल नहीं सकती और उनके कंठ से कुछ भी शब्द नहीं निकल सकती। जैसी वे हैं वैसे ही उनके बनाने वाले हैं और उन पर सब भरोसा रखने वाले भी वैसे ही हो जाएंगे। ये है सोच विचार साहब, ये है झूठ, ये है भ्रम, ये है अलग-अलग विचारधाराएं जो मनुष्य के मन से निकलती हैं और उसी को वो अपना सोचते कि यार यही सत्य है। हाँ।
किसी ने बोल दिया ये कि भाई ये सत्य, चलो हाँ जी है। किसी ने और आकर के बोल दिया ये है तो ये उसके ऊपर पीछे चले गए। जी नहीं, परमेश्वर का वचन बहुत साफ और सटीक रूप से कहता हर मानव जाति को कि हर एक का अपने अपने सोचने का तरीका। अब देखिए ना, मनुष्य का जो माइंड है कैसा कितना खराब हो गया। उत्पत्ति उसका छह अध्याय पांच पद में क्या लिखा हुआ है? यहोवा ने देखा कि मनुष्यों की बुराई पृथ्वी पर बढ़ गई है और उनके मन के विचार में जो कुछ उत्पन्न होता है वो निरंतर बुराई होता है, झूठा होता है, है आ, पापी होता है। देखिए, पवित्र नहीं हो सकता क्योंकि वो पापी हैं, उनका स्वभाव पापी है। मैं भी एक समय पापी था, हम सब पापी हैं मनुष्य, लेकिन जो प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करते हैं, सत्य पर विश्वास करते हैं, पवित्र आत्मा पर विश्वास करते हैं, परमेश्वर पिता पर विश्वास करते हैं, परमेश्वर के वचन अर्थात बाइबल पर विश्वास करते हैं, उनका नया जन्म हो गया है। वो प्रभु को प्यार करते हैं, वो सत्य को जानते हैं, और ये लोग पाप से, पाप के बंधन से छुटकारा पा जाते हैं। अब प्रश्न उठता है, आप जो सुन रहे हैं, आशा है कि आप आ, आ, आपका जीवन प्रभु में सुरक्षित है। अगर नहीं तो आज मौका है कि आज आप वो बीच वाली जो लाइन है ना, सत्य वाली लाइन, लाल कलर की लाइन, जो पूरा बिना टूटा हुआ है, सीधी लाइन है, और वो सत्य वाली लाइन है। दूसरी जो है टूटी हुई है, खराब हो चुकी, करप्ट हो चुकी, मिलावट है, सोच विचार है वो मनुष्य के, उसमें से आपको निकल करके परमेश्वर की लाइन पर आना है ताकि आप सत्य की कसौटी पर आ, उतर कर परमेश्वर आ, के बेटे और बेटियां बन सकते हैं, पवित्र बन सकते हैं, अपना अपना स्थान स्वर्ग में क्या बोलते हैं, रिजर्व कर सकते हैं। ये तो परमेश्वर का वचन कहता है ना, जो सत्य पर चलेगा वो कभी भी लज्जित नहीं होगा। सो मेरे प्रियो, आज हमने देखा कि मनुष्य जो है उसके सोच विचार अलग-अलग तरीके से होते हैं, लेकिन एक ही जो सत्य है वो सोच विचार नहीं है, वो पक्का सत्य है, और वो है परमेश्वर, पवित्र आत्मा, प्रभु यीशु मसीह, परमेश्वर का वचन, सुसमाचार, गॉस्पेल जिसे हम कहते हैं कि प्रभु यीशु मसीह हमारे पापों के लिए मारा गया, गाड़ा गया और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा, और आज वो जीवित परमेश्वर। ये सत्य है।
अब आप चाहे विश्वास करें या ना करें, भाई ये तो आपके अपने विचार वाली बात है, है ना। लेकिन सत्य सिर्फ एक ही है, दो नहीं हो सकता, तीन नहीं हो सकता, दस नहीं हो सकते, एक ही सत्य होगा। यहाँ पर सिर्फ आपको एक ही सीधी लाइन दिख रही है जो बिना टूटी हुई है, बाकी और दूसरे टूटे टूटे अलग अलग विचारधारा हैं वहां पर आपको दिखाई दे रहे हैं। तो मेरे सुनने वाले भाई बहन, अगर आप जानते हैं प्रभु यीशु मसीह को तो आप इसको, इस चित्र को लेकर के दूसरों को समझा सकते हैं, बता सकते हैं, उनको सुना सकते हैं। ये ये आज का वचन सत्य की कसौटी जो आपने सुना, और ताकि वे भी आपके साथ, हम सबों के साथ स्वर्ग में आनंद कर सकें, जो अनंत काल का जीवन प्रभु आपको और मुझको देता है। तो आइए हम इस सत्य परमेश्वर को व्यक्तिगत रूप से जानें और इसके द्वारा हम दूसरों को भी बताएं कि सत्य क्या है। और जब ऐसा होता है तो परमेश्वर आपको जरूर आशीष देगा, है ना। ये जो मैंने तैयार किया है ये डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट है, महत्वपूर्ण है। डायग्राम से कभी-कभी कुछ ऐसी चीजें हैं जो थोड़ा सा और साफ हो जाती हैं, तो समझने में आसानी भी रहती है। तो आइए हम उस सत्य परमेश्वर की ओर मुड़े, और अगर मुड़ गए हैं तो दूसरों को भी यही राह दिखाएं। आमीन।